हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Deeksha kitchen में। आजकल सर्दियों के मौसम में कितनी सारी हरी सब्जियाँ आ रही हैं, लेकिन बच्चे तो हरी सब्जियाँ खाते ही नहीं हैं। अगर बच्चों को हरी सब्जियाँ खिलाना है तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें। paw bhaji, वो भी कुकर में, बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। ये देखिए, हमने इसे कुकर में बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बना था। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर अपने बच्चों को खिलाएं और बच्चे तो खाकर इसे खुशी हो जाएंगे और एक बार खाने के बाद आपसे तो बिल्कुल बार बार बना के खिलाने को बोलेंगे। इसलिए चलिए फिर हम इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने दो गाजर को रफली चॉप कर लिया है, दो शिमला मिर्च को रफली चॉप कर लिया है, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप कर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल रफली चॉप ही करना है ऐसे ही हमें। ये मैंने आठ से दस आलू ले लिए थे और ये एक फूल गोभी ले लिया हमने और दो प्याज को हमने स्लाइस कट कर लिए और यहाँ पे कुछ लहसुन, दो से तीन इंच अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच हरी मिर्च ले लिया है हमने। आप चाहे तो हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं बच्चों के हिसाब से। यहाँ पे हमने चार चम्मच रिफाइन ऑयल डाला है। ये देखिए, अब इसमें हम बटर ऐड करेंगे। रिफाइन ऑयल और बटर जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तब इसमें हम एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। जीरा जब अच्छे से चटक जाए, ये देखिए जीरा अच्छे से चटक गए हैं, तब इसमें हम कटे हुए प्याज को डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा पिंकिश होने तक भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है हमें इसे। इसका हल्का सा गुलाबी कलर आ जाए तो ये ये देखिए बिल्कुल अच्छे से गुलाबी कलर आ गया है। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। इसे भी हम थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। अब इसमें हम दो चम्मच के करीब नमक ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम जो लहसुन हमने छील के रखा था ना, उसे ऐड कर देंगे और अदरक को भी घिस कर हम डालेंगे यहाँ पर। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी और दो चम्मच, दो बड़े चम्मच सांभर मसाला और दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची डालेंगे। इससे भाजी में बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा और ये बिल्कुल तीखा भी नहीं बनेगा।
ये देखिए, मसाले अच्छे से भुन गए हैं। इसे हमें ज़्यादा नहीं भुनना, बस इसके थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए तब तक इसे हमें भुनना है। अब इसमें हम अपनी जो भी काट के सब्जियाँ रखे थे, जैसे शिमला मिर्च, गाजर, गोभी और आलू, इन सबको हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो अपने पसंद की और भी सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप मटर भी ऐड कर सकते हैं। मटर भी बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। हमारे पास नहीं अवेलेबल था, इसलिए हमने यहाँ पे ऐड नहीं किया है। अब हम यहाँ पे एक गिलास पानी डाल देंगे। पानी डाल कर कर अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम यहाँ पे कुकर का ढक्कन बंद करके तीन से चार सीटी आने तक हाई फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे ताकि हमारी सारी सब्जियाँ अच्छे से कुक हो जाए। अब हम गैस पे एक कढ़ाई को चढ़ा लेंगे। इस हम एक चम्मच बटर ऐड करेंगे। जब बटर अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें हम बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर देंगे। लहसुन अच्छे से भुन जाए तो हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हम सुनहरा होने तक भुनने देंगे। तब तक चलिए हम अपना कुकर देख लेते हैं। इसकी सीटी अच्छे से लग चुकी है और इसकी पूरी गैस भी निकल चुकी है। ये देखिए, हम इसे अब खोल कर देख लेते हैं। हमारी सब्जियाँ बिल्कुल अच्छी तरह से पककर रेडी है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। एक भी सब्ज़ी कच्ची नहीं है। ये देखिए, प्याज भी इधर भुनकर हो, रेडी हो गया है। अब इसमें हम एक चम्मच सांभर मसाला ऐड करेंगे यहाँ पे। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। अब इसमें हमने जो भी सब्जियाँ उबाल कर रखी थी उसे ऐड कर दिया है। अब इसे हम एक मैसर लेकर उससे अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से इसे मैश करते हुए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल सब्जियाँ अच्छे से मैश हो चुकी हैं और इसकी थिकनेस भी आप देख सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इसको थोड़ा पानी डालकर पतला भी कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा कस्तूरी मेथी ऐड ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम थोड़ा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। ये देखिए हमारी भाजी बनकर बिल्कुल ही रेडी है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी भाजी बनकर बिल्कुल रेडी है। अब चलिए गैस पे एक पैन चढ़ा लेते हैं। अब उसमें हम एक चम्मच बटर ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच सांभर मसाला और थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम ऐड कर देंगे। इन सबको हम अच्छे से तवे पे फैला लेंगे।
तवे पे अच्छे से फैलाकर हम इन्हें इस पे पाव को हम बीच से कट करके इस पे रख के सेक लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल ही अच्छे से इसे हम सेकना है। जब एक तरफ़ से अच्छे से सिक जाए तब इसे पलट के हम दूसरी तरफ़ भी सेक लेंगे और थोड़ा पीछे भी बटर ऐड कर देंगे ताकि दोनों तरफ़ इक्वली सिक सके। ये देखिए, ऐसे ही पलट कर हम इसे अच्छे से सेक लेना है। ये देखिए, हमारी paw bhaji बिल्कुल ही बनकर रेडी है। पाव भी सिक चुका है, भाजी भी बन चुकी है। चलिए अब हम प्लेट लगा लेते हैं। ये देखिए, हमने प्लेट लगा करके बिल्कुल रेडी कर लिया है। ये देखिए, देखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना। आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।